करनाटरक सीएम को लेकर कॉंग्रिस की एहम बैठेक दरसल आज करनाटरक सीएम पर एक बड़ा फैसलाइट लिया जा सकता है डीके शेव कुमार आज बैंग नूरू से दिल्ली आ रही है आला कमान से जो वादा किया था वो निपाया ये डीके शेव कुमार का कहना है आज कमान का आदेश है वो मानूगा डीके शेव कुमार का ये भी बैया सामने आए दरसल उनने बुलाये गया था लेकिं स्टमक इनफेक्शन की वज़े से वो दिल्ली नहीं पहुंचपाई उनकर्शाम को ये बैयान आ गया था लेकिन 아ब उन्होंने साफ कह दिया है कि हाई कमान का अदेश है वो मैं मानूगा अला कमान से जो बादा किया था वो मैंने निभा दिया मैंने भामत दिला दिया मैंने जीत दिला दिया जो नित्रित हुई यहाँ पर जिसकी जिम्मधारी मुझे सोपी गई थी वो मैंने ठीक से किया लेक लेकिन किस पर मुहर लगती है ये फिलाल अभी खड़के के पाले में है दिली न्यूस एडिटर अधीती हमार सा चुड़ गई है उनका रुख करते हैं अधीती 2018 का अगर मैं जिक्र करूं रादसान का ये करीबन वैसी ही तस्वीर बनती नजर आ रही है सबक तो लिया होगा क्योंकि अभी जो रादसार में सिती है वो भी बहुत कुछ बया कर रही है क्या सबक लेकर कोई एक्शन लिया जाएगा या फिर इमोशनल होके सबक तो नहीं लिया इसलिए ऐसी स्थितिया हैं लेकिन ये बात साफ है कि इतनी बड़ी मेंडेट और खुछी के बाद अब जिस तरह का इंटर्नल गमासान है उसमें ना सिद्धार मया कुछ है और ना है बीके शिखकुमार बहुत लंबे समय से दोनों लगातार पचार पसाद कर रहे थे और जीत भी दिलाई लेकिन उसके बाद आज दीके शिखकुमार जिस तरह की एनर्जी वाले आगी है लगातार कल से इस तरह की बात कर रहे हैं कि मेरे पेट पेंसेक्शन है और मैंने 135 मेरी अजिक्सा में 135 व और अंदर खाने जिसे कहते हैं कि अंदर कापिट बहुत सारी खीटतान है लेकिन आज का दिन बहुत मैं पून है डीके शिखकुमार जिली आ सकते हैं सिद्धा रमया जिली है और कल रात को बैटक चली आला कमान के सामने फिर वही चुनौती है कि जोनों में से किसको कमान स अगर बनते हैं कि अगर तेसरी बात यह कि कुछ तीसरा ब्रक्षि आके बनता है पिर खेमे बाजी होगी और फिर वही सवाल कि सरकार पांक साल शांती से चल पाईगी क्या और आखरी ऑप्शन है अगर मलिकार अर्जम खड़गे को बेजा जाता है तो ऐसे में एक वेज़ में फिर कॉंग्रिस पर सब्सक्राइब कर लेते हैं और पार्टी के लिए चुप रह जाते हैं जो भी पद मिले उसे सिकार कर लेते हैं तब तो ठीक रहेगा वरना बीजेपी को एक बार फिर मौका मिलेगा ऐसी इसकिती में आज कजिन बहुत मैठपोन है क्या कुछ होगा अधिती वाकई में लगता है कि डीके शिव कुमार इतना बड़ा दिल यहां पर रखके इस तरीके के फैसले को सुईकार कर लेंगे क्योंकि प्रचार प्रसार की बात करें अभी जीतने की बात की बात करें तो खुद को CM के फेस पर उन्होंने कई बार चाहे इंडारेक्ली भी बोले खुद को रखा है यह साफ जाहिर है और दूसरी तरफ यह भी देखे कि कॉंग्रिस बुरे दोर से गुजर रही थी इससे कोई इंकार नहीं कर सकता ऑक्सिजन फूंकी है यहां पे और डीके शिव कुमार का नाम सबसे उपर आता है लेकिन उनके नेत्रित्म में स क्या कहते है वहां का एक्स्पीरिंस क्या कहता है देखे जनता तो कॉंग्रिस को लाना चाहती थी और जनता ने कॉंग्रिस को ले आए और दोनों ने ही हाट-to-art conversation करी है और यह बात कही है कि जो वादे हमने किये हैं वह सरकार शपत में आते ही हम पहली कैबिनेट की आजी विधायकों की है तो यह बड़ा सवाल उटका है कि विधायक इसके पास जादा है कि कि आपने शुरुआत में राजिसान का जिक्र किया था तो राजिसान ने अशोग गैलोथ को मुख्यमंक्तर इसलिए बनाया गया था तो कि चाहे फिर वो कॉंग्रेस के विधायक अशोग गैलोथ के समर्थन में उत्रे थे कुर्ची तो उसी के पास होती है जिसके पास विधायक होते हैं जिसका ताज़ा एक्जम्पल है कि जिस तरीके से पच्छ सतंबर की रात को आजैमाकन आये थे एक परमान लेकर जिसमें यह पा कि अशोग गैलोथ नहीं अब शच के पास कुर्फी होती है सो अब यह देन रिमिन और भी दर जो है वो लेकर आगए हैंसे में फ़र्च की घडिया के पास पर में यहिद्ल quatro आव sus şunu सकुझार आपकिर मेंडेट के साथ आगई है लेकिन ये आप सी खीक्सान कब तक चलेगी ये अब सोनिया गांदी राहल गांदी प्रेंदा गांदी मलिकार जिम खड़ गे दोनों मेंसे एक पक्ष को कैसे अंगल करते हैं सवाल हुटता है कि किसे सेसिल पालिट की तरह अंगल करेंगे या एक्स शुक्रिया विस्तार से जानकारी देने के लिए